हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज में। IFMS 3.0 पर मई के सैलरी बिल ऑटो प्रोसेस होने से पूर्व आप सभी को आपके जो सैलरी बिल्स है उनका प्री वैलिडेशन कर लेना है। ये प्रत्येक महीने करें आप, ताकि क्या है कि जब भी आपके सैलरी बिल ऑटो प्रोसेस होना स्टार्ट हो तो उस टाइम उनमें किसी प्रकार की एरर ना आए जिससे वो ऑटो प्रोसेस ना हो सके। तो आपको इस चीज़ का पहले ही चेक कर लेना है कि सैलरी बिल में किसी प्रकार का कोई एरर तो नहीं है मई के सैलरी बिल में। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे IFMS 3.0 पे लॉगिन कर लेना है एंड एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे जाना है। एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे जाने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा बिल्स का, तो आपको बिल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा सैलरी बिल्स का, इस पे हम क्लिक करेंगे। सैलरी बिल्स के बाद आपको जाना है सैलरी प्रिपरेशन में। सैलरी प्रिपरेशन में जाने के बाद आपको थर्ड नंबर का ऑप्शन मिलता है प्री वैलिडेशन एम्प्लॉय सैलरी। इसका मतलब है कि एम्प्लॉय की जो सैलरी ऑटो प्रोसेस होने वाली है मई के मंथ की, उसका हम प्री वैलिडेशन कर रहे हैं पहले से ही। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा सैलरी प्री चेक वैलिडेशन। इसका मतलब है प्री चेक हो रहा है यहाँ पे जो मई की सैलरी है हमारा उसका। तो यहाँ पे सबसे पहले हम फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लेंगे 2024-25, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद एम्प्लॉय ग्रुप सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही हम ग्रुप सेलेक्ट करेंगे आपको क्या करना है, एक एक एम्प्लॉय का यहाँ पे वैलिडेट नहीं करना है, ऊपर चेकबॉक्स दिया हुआ है, आपको यहाँ पे चेकबॉक्स पे क्लिक करना है और नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा वैलिडेट सेलेक्टेड का, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे, अगर आपके पास सक्सेसफुल का मैसेज आता है इस तरह का, तो इसका मतलब है आपकी मई की सैलरी में किसी प्रकार का कोई एरर नहीं है, तो वो जो सैलरी आपको 100% ऑटो सैलरी प्रोसेस में मिल जाएगी। अगर आपको यहाँ पे किसी प्रकार का एरर मिलता है तो उस एरर का सॉल्यूशन आप पहले ही कर लीजिए। जैसे बहुत सी जगह हमारे एचआरई की प्रॉब्लम आती है, एसआई से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, नंबर से रिलेटेड, तो उसका सॉल्यूशन आप पहले ही कर लें यहाँ पे प्री वैलिडेशन के जरिए, ताकि आपको मई की सैलरी बिल में किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना आए। तो एक ग्रुप और ले लेते हैं हम, इस पर क्लिक करेंगे, चेकबॉक्स पे क्लिक करेंगे एंड वापस से यहाँ पे वैलिडेट सेलेक्टेड पे हम क्लिक करेंगे, तो ये भी हमारे पास सक्सेसफुली हो गया है। तो वन बाय वन हमारे जो भी ऑफिस या कार्यालय विद्यालय में जो भी हमारे ग्रुप है उन सभी में जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं उनका हमें प्री सैलरी वैलिडेशन इस प्रकार कर लेना है। तो ये थी पूरी प्रोसेस। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.